लंबे टाइम तक याद रखेंगे। तो मैं आप लोगों से फाइनल सॉल्यूशन बताऊं क्या है। अगर आप इन सब चीजों में फंसे, आपको कोई ब्लैकमेल कर रहा है, तो आप ये मत घबराइए कि मेरी फोटो जो कि इंटीमेट थी या मेरी वीडियो जो कि इंटीमेट थी वो कोई बाहर निकाल देगा तो मेरे पापा क्या सोचेंगे, मम्मी क्या सोचेगी, सोशली लोग मुझे बिल्कुल मतलब बाहर कर देंगे, अवॉइड करेंगे। ऐसा कुछ नहीं है। रुकिए। कोई भी कोई भी इंसिडेंट अगर आप बाहर निकल के आते हैं, वो कहते हैं ना आपको मैं ब्लैक, मैं तेरी ये वीडियो या फोटो वायरल कर दूंगा, उसको एक ही बात बोलनी है, कर दे, कर दे। मैं बोलूं क्यों कह रहा हूं मैं आपसे कि कर दे, पैसे नहीं देने, ध्यान रखना, ब्लैकमेल कर रहा है, गलत काम नहीं, तेरी जो इच्छा में हो जो कर ले। क्यों? कोई भी बड़ी सी बड़ी चीज भी ना तीन या चार दिन ही लोग याद रखते हैं। तो इतनी सी बात के लिए अपनी जिंदगी को खत्म करने की जरूरत नहीं है। और ये ये सेक्सटोर्शन वाला प्लान उनका फ्लॉप करवाना है, पैसे देने की भी जरूरत नहीं है। घबराइए मत, कुछ नहीं होगा। आप उसको बोलेंगे ना, हिम्मत दिखाएंगे, तेरी जो इच्छा हो जो कर ले। पहली बात तो उसकी खुद की हालत खराब होगी। मैं आपको बताऊं क्यों। ऐसा अगर कोई काम करता है और अगर आपने साइबर सेल को शिकायत कर दी या पुलिस को शिकायत कर दी तो वो पकड़ा जाएगा। तो ये इतना आसान नहीं होता, जिसके पास फोटोज या वीडियोस होती है, इतना आसान नहीं है कि वो पब्लिक कर देगा। पब्लिक कर भी देगा तो तीन चार दिन के बाद लोग भूल जाएंगे। लेकिन याद रखिएगा, जब आप सामने निकल के आते हैं ना, एक तो आपने क्या किया, उसके ब्लैकमेलिंग में नहीं आए, उसकी बातों में नहीं आए, और उस आपने हिम्मत दिखाई उसको। और जब आप हिम्मत दिखाते हैं तो आपके जैसे बहुत सारे लोग हैं जो कि इन चक्करों में फंसते हैं, तो उनमें भी हिम्मत आती है कि नहीं यार, हम भी लड़ सकते हैं, प्यार किया था, गुनाह नहीं किया था, फंस गया वो अलग बात है, लेकिन इन चक्कर में अब और नहीं फंसूंगा, मैं बताऊंगा लोगों को कि मेरे साथ क्या हुआ था। ब्लैकमेलिंग नो, सेक्सटोर्शन नो। अगर कोई आपसे पैसे मांग रहा है, देना नहीं, देना नहीं। और उसको एक ही बात बोलनी है, तेरी जो इच्छा हो जो तू कर ले। घबराना नहीं, घबराना नहीं, क्योंकि चार दिन से ज्यादा कोई भी चीज याद नहीं रखी जाती है। इसलिए उसके लिए ना तो आपको परेशानी झेलने की जरूरत है, ना ये शर्म करने की जरूरत है कि क्या ये काम सिर्फ तुम ही ने किया है क्या जिंदगी में। बहुत सारे लोग करते हैं, डोंट वरी अबाउट दैट, ठीक है। इसलिए घबराने की जरूरत नहीं है और आप इसके बारे में सोचने की भी जरूरत नहीं है। आप ऐसे ही फूलों के टकराने से नहीं आए हो, समझिए इस बात को। और आपको भी पता है कि हम।